तो नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है Prashannt Sharma और आज हम एनालाइज करेंगे Styrenix Performance Materials Limited company को। बात करें तो कंपनी इंडिया की नंबर वन कंपनी है प्लास्टिक रेसिन बनाने की। रेसिन मतलब जो प्लास्टिक के जो भी प्रोडक्ट्स बनते हैं उनको बनाने की जो रॉ मटेरियल होता है कंपनी वो बनाती है और फिर उसके आगे उसको मोल्ड करके, गर्म करके, ठंडा करके जो आगे मोल्डिंग होती है उससे फिर अलग अलग प्रोडक्ट्स बनाए जाते हैं और बहुत सारी अलग अलग इंडस्ट्रीज़ में कंपनी के जो बात करें प्रोडक्ट्स हैं वो यूज़ होते हैं। और आज की इस video में इसी कंपनी का हम Fundamental Analysis करेंगे और डिटेल में हम कंपनी का Fundamental Analysis करेंगे। सबसे पहले कंपनी का हम पूरा बिजनेस प्रोफाइल चेक करेंगे, उसके बाद में हम कंपनी के पिछले पाँच साल के फाइनेंशियल चेक करेंगे जिससे हमें कंपनी के रेवेन्यू और प्रॉफिट्स के बारे में अच्छे से नॉलेज मिल सके। और लास्ट में हम कंपनी की वैल्यूएशन करेंगे कि आज के दिन जो कंपनी का shareprice चल रहा है वो उसकी अर्निंग के हिसाब से हमें सस्ते शेयर मिले या फिर महंगे शेयर मिल रहे हैं। और दूसरा आपको एक बात और बता दें, ये जो video है हम अपने सब्सक्राइबर्स की डिमांड में बना रहे हैं और अगर आप भी चाहते हैं हम आपके लिए किसी कंपनी का Fundamental Analysis करें तो हमारे video के कमेंट बॉक्स में आप उस कंपनी का नाम लिख सकते हैं और हम कोशिश करेंगे कि जल्द से जल्द वीडियो बना के आपको उसके बारे में इन्फॉर्मेशन दे दें। और अब हम बात करते हैं अपनी company Styrenix Performance Material Limited के बारे में। बात करें तो कंपनी नंबर वन कंपनी है इंडिया के अंदर इंजीनियरिंग थर्मोप्लास्टिक बनाने की और बहुत सारी इंडस्ट्री में इनके प्रोडक्ट्स यूज़ होते हैं। उसमें ऑटोमोटिव है, electronics, household, construction, health care, packaging, toys, sports और लेज़र के जो लेज़र के जो प्रोडक्ट्स बनते हैं वो कंपनी के जो इन सारे रॉ मटेरियल के थ्रू ही बनते हैं। बात करें तो आजकल सब चीज़ों में प्लास्टिक यूज़ हो रहा है। अगर बात करें तो गाड़ियों की लाइट्स हैं, अंदर का इंटीरियर है, वो सब में यूज़ होता है। इलेक्ट्रॉनिक्स के अंदर के जो फ्रिज वगैरह हैं उसमें जो प्लास्टिक होता है वो इन्हीं सब चीज़ों से बनता है। टॉयज सारे ज़्यादातर प्लास्टिक के होते हैं। तो इस तरह की सारी जो चीज़ें बनती हैं उसके लिए कंपनी रॉ मटेरियल बना के आगे दूसरी कंपनी को सप्लाई करती है, जो फिर आगे फिनिश प्रोडक्ट्स बना के बेचते हैं। तो बात करें company B to B segment में काम करती है, यानी कि business to business segment, direct customer के साथ डीलिंग या एंड यूजर के साथ में डीलिंग नहीं है। फिर बात करें कंपनी कौन कौन से टाइप के प्रोडक्ट बनाती है, तो कंपनी मेनली तीन टाइप के प्रोडक्ट बनाती है। एक है ए बी एस, एक है एस ए एन और दूसरा है पॉलीस्टीरीन। बात करें ए बी एस की तो कंपनी ने अपना जो ब्रांड है वो रजिस्टर करा रखा है एप्सोलैक के नाम से। तो एप्सोलैक के नाम से कंपनी ए बी एस बनाती है और एप्सोलैन के नाम से कंपनी एस ए एन बनाती है और बाकी कंपनी पॉलीस्टीरीन बनाती है। बात करें एप्सोलैक ए बी एस की तो ये वाला जो प्लास्टिक रेजिन है ये mainly home appliances, automobile, consumer durables और मशीनरी बनाने काम आता है। और इसमें कंपनी दो टाइप के प्रोडक्ट बनाती है, एक तो है एप्सोलैक ए बी एस, दूसरा है एप्सोलैक हाई हीट ए बी एस, जो हाई हीट को एक तरीके से झेल सकता होगा उस टाइप के प्रोडक्ट। फिर बात करें एप्सोलैन एप्सोलैन ए एस की, एस ए एन की, ये जो प्लास्टिक रेसिन है ये मेनली लाइटिंग, स्टेशनरी, रेफ्रिजरेटर और कॉस्मेटिक की पैकेजिंग के लिए काम आता है और इसमें एक ही वेरिएंट है कंपनी पास में। फिर जो कंपनी पॉलीस्टीरीन बनाती है, ये जो पॉलीस्टीरीन है इसका जो काम है ज़्यादातर फूड सर्विसेज में, पैकेजिंग में, रेफ्रिजरेटर के कंपोनेंट्स में और इलेक्ट्रॉनिक गुड्स बनाने का काम आता है। इसमें भी कंपनी दो वेरिएंट बनाती है, एक है जी पी पी एस यानी कि जनरल पर्पस पॉलीस्टीरीन रेसिन और दूसरा है एच I P S यानी कि हाई इंपैक्ट पॉलीस्टीरीन रेसिन। तो कंपनी इस तरह से तीन प्रोडक्ट बनाती है, उसके अंदर एक एक दो दो कमर्स वेरिएंट भी हैं।
फिर बात करें कंपनी के रेवेन्यू ब्रेकअप की, तो कंपनी जो एबीएस और एसएन बनाती है वहाँ से कंपनी को सत्तर परसेंट होता है और पॉलीस्टीरीन जो कंपनी बनाती है वहाँ से कंपनी को तीस परसेंट का रेवेन्यू आता है। बात करें कंपनी की मैन्युफैक्चरिंग कैपेसिटीज़ की, तो कंपनी में चार प्रोडक्शन यूनिट हैं और कंपनी में जो टोटल कैपेसिटी है वो एबीएस बनाने की एक लाख मीट्रिक टन पर एनम की है और seventy eight thousand metric ton per annum की पॉलीस्टीरीन बनाने की यहाँ पर देखें तो कैपेसिटी, तो कंपनी ठीक ठाक कैपेसिटी होल्ड करती है। उसके बाद कंपनी के शेयर होल्डिंग पैटर्न की कि किन किन लोगों ने अपना पैसा इस कंपनी इन्वेस्ट किया हुआ है, तो प्रमोटर्स के पास में कंपनी के 46 परसेंट शेयर हैं, एफ I के पास में पाँच परसेंट शेयर हैं, डी I के पास में ग्यारह परसेंट शेयर हैं और बाकी पब्लिक और दूसरे लोगों के पास में थर्टी एट परसेंट शेयर हैं। तो बात करें तो एफ I D S ने सोलह परसेंट का ठीक ठाक स्टेक लिया हुआ है, बहुत ज़्यादा स्टेक एफ I D S का इसमें नहीं है, ज़्यादा जो शेयर्स हैं वो पब्लिक और प्रमोटर्स के पास में ही है। तो बात करें कंपनी के टोटल प्रोफाइल की, तो अभी कंपटीशन में मार्केट में कंपनी है। बात करें तो अभी स्मॉल कैप कंपनी है, लेकिन फिर भी अपने सेक्टर की नंबर वन कंपनी है। लेकिन बात करें रेसिन के मामले में तो एशिया की जो दूसरी कंट्रीज़ हैं वहाँ से काफ़ी कंपटीशन आता है, क्योंकि ज़्यादातर चीज़ें इंपोर्ट भी हो जाती हैं। तो एक दो ही कंपनी इंडिया में है जो इस तरह काम करती हैं, उसमें से एक कंपनी है, लेकिन फिर भी कंपनी को हाई कंपटीशन झेलना पड़ता है दूसरी इंटरनेशनल मार्केट से। तो कुल में बात करें तो कंपनी का ठीक ठाक बिजनेस प्रोफाइल है, ऐसा नहीं कि ठीक है अपने सेक्टर में नंबर है, लेकिन फिर भी बहुत ज़्यादा ऐसा नहीं कि बहुत बड़ी कंपनी है या बहुत ज़्यादा मतलब उसका एक तरीके से मार्केट शेयर बहुत ज़्यादा हाई है, तो ठीक ठाक कंपनी का बिजनेस प्रोफाइल है। लेकिन बात करें प्लास्टिक की, तो एक ऐसा मटेरियल है जो आजकल हर जगह यूज़ होता है। तो सब देखें तो कंपनी एक ऐसे बिजनेस में इसकी डिमांड काफ़ी ज़्यादा हाई है और आने वाले टाइम देखें तो बढ़नी है डिमांड, कम होने कोई मतलब नहीं है। तो एक फॉर एवर बिजनेस में कंपनी काम कर रही है। और अब हम बात करते हैं कंपनी के फाइनेंशियल्स के बारे में कि पिछले पाँच साल में कंपनी के रेवेन्यू और प्रॉफिट में कैसी ग्रोथ आई है, अब हम उसको चेक करते हैं। उसके बाद पिछले पाँच साल कंपनी का डेटा चेक करते हैं और सबसे पहला हम कंपनी का पैरामीटर देखते हैं रेवेन्यू या सेल्स। यहाँ पर देखें तो दो हज़ार बीस में लगभग सोलह सौ करोड़ के आसपास कंपनी का रेवेन्यू था, जो कि अब दो हज़ार चौबीस में काफ़ी अच्छे से बढ़ के बाईस सौ बाईस करोड़ हो गया है। यहाँ देखें तो लगभग लगातार हर साल कंपनी का रेवेन्यू इंक्रीज हुआ था, लेकिन दो हज़ार तेईस के मुकाबले दो हज़ार चौबीस का जो रेवेन्यू है वो थोड़ा सा कम आया। बात करें परसेंटेज में भी तो नौ परसेंट के ठीक ठाक सीजर से कंपनी पिछले पाँच साल में ग्रोथ आई है, बहुत ज़्यादा ग्रोथ कंपनी में बात करें तो नहीं आई है। ऐसे देखें कंपनी का ऑपरेटिंग प्रॉफिट तो बहुत ज़्यादा अप डाउन है कंपनी के ऑपरेटिंग प्रॉफिट में। दो हज़ार बीस को छोड़ दे चलो चार परसेंट है क्योंकि कोरोना टाइम था, उस समय सब चीज़ें गड़बड़ हो गई थी। लेकिन दो हज़ार इक्कीस बाईस में पच्चीस, दो हज़ार इक्कीस में पच्चीस परसेंट, दो हज़ार बाईस में बाईस परसेंट, लेकिन दो हज़ार तेईस में फिर आधा हो गया बारह परसेंट का। तो काफ़ी ज़्यादा अप डाउन है। इस समय क्या पता लगता है कंपनी कहीं ना कहीं कॉम्पिटिशन झेल रही है, बार बार उसको अपने प्राइस अपनी ऊपर डाउन करने पड़ रहे हैं या फिर उनका जो इनपुट कॉस्ट है जो वो इंक्रीज हो रहा है, इस वजह से कंपनी ज़्यादा अच्छे से स्टेबल ऑपरेटिंग प्रॉफिट मार्जिन यहाँ पे नहीं मैनेज कर रही है। ऐसे देखें कंपनी का नेट प्रॉफिट, क्योंकि कंपनी का मार्जिन ही ऊपर नीचे हुआ तो प्रॉफिट भी वैसे ही है। दो हज़ार इक्कीस में दो सौ अस्सी करोड़, दो हज़ार बाईस में तीन सौ तेईस करोड़, फिर कम हो गया एक सौ तिरासी करोड़ दो हज़ार तेईस में, और दो हज़ार चौबीस में वन हंड्रेड सेवेंटी थ्री करोड़, यानी कि बढ़ने की जगह देखें तो लगातार कम हो रहा है।
2022 में 323 करोड़, उसके बाद 180 करोड़, फिर 170 करोड़ के आसपास। तो देखें तो कंपनी का प्रॉफिट कम होता दिखाई दे रहा है बजाय बढ़ने के। जबकि बात करें तो अगर बिजनेस बढ़ रहा है कंपनी का तो साथ साथ उसका प्रॉफिट भी बढ़ना चाहिए, लेकिन यहाँ देखें तो कंपनी का ऑपरेटिंग प्रॉफिट मार्जिन गड़बड़ गड़बड़ हो रहा है, इसी वजह से कंपनी का नेट प्रॉफिट भी गड़बड़ हो रहा है। फिर देखें हमने फ्री कैश फ्लो, तो फ्री कैश फ्लो कंपनी काफ़ी अच्छे से मैनेज कर रही है। पिछले पाँच साल लगातार company free cash flow available है, तो कंपनी जो भी पैसा कमाती है चाहे कम ज़्यादा जो भी है उसको अपने पास रख पाती है, ज़्यादा उसको कैपिटल एक्सपेंडिचर करने की जरूरत नहीं पड़ती, इसलिए कंपनी यहाँ पे कैश रिच कंपनी दिखाई दे रही है। फिर बात करें कंपनी डिविडेंड पेमेंट की, तो पिछले तीन साल से कंपनी काफ़ी अच्छा डिविडेंड पेमेंट कर रही है, एक सौ बासठ परसेंट का 2022 में, फिर हंड्रेड परसेंट दो हज़ार तेईस में, हंड्रेड परसेंट दो हज़ार चौबीस में। तो एक तरीके से जो भी पैसा कंपनी कमा रही है सारा सारा डिविडेंड में ही पेमेंट कर रही है। फिर बात करें कंपनी के डेट बाय इक्विटी रेशियो की, तो कंपनी का डेट बाय इक्विटी शेयर है जीरो पॉइंट जीरो फोर का, यानी कि कोई खास डेट कंपनी के ऊपर नहीं है, कोई लोन वापस करने की टेंशन नहीं है, कोई इंटरेस्ट बर्डन नहीं है, सारा का सारा अपना ही पैसा कंपनी ने इन्वेस्ट किया हुआ है। फिर बात करें रिटर्न इक्विटी की, तो 24% का रिटर्न इक्विटी आ रहा है कंपनी का लास्ट ईयर का, और पिछले पाँच साल की भी अच्छी एवरेज है 26% की। तो रिटर्न इक्विटी मान देखें तो काफ़ी अच्छा परफॉर्मेंस कंपनी का। लेकिन कुल मिलाकर हम बात करें कंपनी के सारे ही डेटा की, तो बहुत ज़्यादा ग्रोथ कंपनी की सेल्स में भी नहीं है, प्रॉफिट भी कंपनी का अप डाउन है, कंपनी फ्री कैश फ्लो जरूर होल्ड कर रही है, लेकिन सिर्फ एक ही पैरामीटर से हम ये नहीं कह सकते कंपनी अच्छी है। हाँ, कंपनी का डेट वगैरह भी ठीक है, आर ओ ठीक है, तो एवरेज से ही कंपनी के फाइनेंशियल कहे जाएंगे, ऐसे नहीं कि बहुत ज़्यादा एक्स्ट्राऑर्डिनरी है चीज़ें हैं, क्योंकि कंपनी को ना बिजनेस काफ़ी अच्छे से इंक्रीज करना चाहिए, उसका प्रॉफिट लगातार इंक्रीज होना चाहिए, मार्जिन स्टेबल होना चाहिए, तभी उसको अच्छे फाइनेंशियल कहे जा सकते हैं। तो कुल मिला बात करें तो कंपनी ठीक ठाक एवरेज से फाइनेंशियल होल्ड करती है, बहुत ज़्यादा अच्छे फाइनेंशियल कंपनी के नहीं है। और अब हम बात करते हैं कंपनी की वैल्यूएशन के बारे में कि आज की डेट में कंपनी का जो shareprice चल रहा है वो उसकी अर्निंग के हिसाब से सस्ते शेयर मिले या फिर महंगे शेयर मिल रहे हैं। दूसरे आपको एक बात और बता दूं, इससे कंपनी की वैल्यूएशन करने के लिए मैं यूज़ करता हूँ डिस्काउंटेड कैश फ्लो एनालिसिस। उसके अंदर कंपनी को फ्री कैश फ्लो को वैल्यू करते हैं, कंपनी कितना फ्री कैश फ्लो जनरेट कर रही है उसके हिसाब से उसकी कितनी वैल्यू बनती है। और अभी अभी हमने कंपनी के फाइनेंशियल चेक किए थे, उसमें हमने कंपनी के फ्री कैश फ्लो का डेटा भी चेक किया था। तो 2022 में कंपनी का फ्री कैश फ्लो था 342 करोड़ का, 2023 में 252 करोड़ और 2024 में 178 करोड़। अब क्योंकि इसमें डिफरेंस आ रहा है तो पिछले तीन साल कंपनी फ्री कैश फ्लो का हम एवरेज लेते हैं और पिछले तीन साल company free cash flow average आ रही है 250 करोड़ पे, यानी कि लगभग 250 करोड़ पे ये कंपनी हर साल फ्री कैश फ्लो जनरेट कर रही है। इस 250, 250 करोड़ के हिसाब से कंपनी की पूरी वैल्यूएशन बनती है फ्री कैश फ्लो के हिसाब से, वो आती है 12,500 करोड़ पे, यानी कि अगर हमें 250 करोड़ पे हर साल इस कंपनी से कमाने हैं तो आज की डेट में हमें 12,500 करोड़ पे इस कंपनी इन्वेस्ट करने पड़ेंगे। ये इस वैल्यूएशन का मतलब है। तो ये तो गई पूरी कंपनी की वैल्यू। अब इसको हम नंबर ऑफ शेयर से डिवाइड करेंगे तो पर शेयर की फेयर वैल्यू निकल के आएगी और इस कंपनी की पर शेयर की फेयर वैल्यू है सात हज़ार रुपये पर इक्विटी शेयर की। बात करें तो कंपनी काफ़ी अच्छा फ्री कैश फ्लो मैनेज करती है, इसलिए काफ़ी हाई प्राइस पे इसका शेयर हमें फ्री फेयर वैल्यू पे मिल रहा है।
तो कंपनी की फेयर वैल्यू होगी सात हज़ार पर इक्विटी शेयर, यानी कि अगर हम सात हज़ार रुपये पर इक्विटी शेयर के हिसाब से अपनी Styrenix performance material limited company invest करें तो कंपनी को फेयर प्राइस पे खरीदेंगे कि ठीक है कंपनी इतना free cash flow generate generate करती है तो उसके हिसाब से उसकी इतनी वैल्यू बनती है। अब बात करते हैं कंपनी के करंट मार्केट प्राइस की, तो अभी कंपनी का जो shareprice चल रहा है वो चल रहा है पच्चीस सौ ग्यारह रुपये के आसपास, यानी कि मोटा मोटा पच्चीस रुपये मान लें तो सात हज़ार की फेयर वैल्यू और पच्चीस सौ रुपये में आज हमें इसके शेयर मिल रहे हैं। तो इस shareprice हिसाब से कंपनी हाईली अंडर वैल्यूड है। अब कितनी ज़्यादा अंडर वैल्यूड है, तो कंपनी अपनी फेयर वैल्यू के सिर्फ 35% मिल रही है और 65% का मार्जिन ऑफ सेफ्टी या डिस्काउंट मिल रहा है अपने उसके shareprice के हिसाब से। तो उसमें देखें तो हाईली अंडर वैल्यू कंपनी है। साथ साथ कंपनी का प्राइस बाय अर्निंग रेशो भी, रेशो भी चेक करें तो कंपनी का प्राइस बाय अर्निंग रेशो सिर्फ 22 का आ रहा है। इंडस्ट्री की बात करें तो इंडस्ट्री भी लो चल रही है, वहाँ पे इंडस्ट्री का भी 21 का ही प्राइस बाय अर्निंग रेशो आ रहा है। तो दोनों ही पैरामीटर हिसाब से कंपनी एक हाईली अंडर वैल्यू कंपनी है। लेकिन अंडर वैल्यूएशन कंपनी का मतलब ये नहीं है कि हमें उसमें पैसा इन्वेस्ट करना ही करना है या ज़्यादा अमाउंट में इन्वेस्ट करना है। अगर आप चाहते हैं आपको कंपनी अच्छी लग रही है और स्मॉल कैप में है, आप चाह रहे हो कि हाँ ठीक है हो सकता है आने वाले टाइम में ये भी अच्छी हो जाए, बढ़ के मल्टी बैगर बन जाए, जो चीज़ें, तो थोड़ा बहुत अमाउंट आप इसमें इन्वेस्ट कर सकते हो अपने पोर्टफोलियो के हिसाब से, थोड़ा बहुत परसेंटेज में। ज़्यादा हाई परसेंटेज में हमें इन्वेस्टमेंट नहीं करना है, क्योंकि हम देखा कंपनी का प्रॉफिट स्टेबल नहीं है, कभी उसका प्रॉफिट ज़्यादा हो रहा है, कभी कम हो रहा है, कभी उसके ऑपरेटिंग प्रॉफिट अच्छे मिल रहे हैं, कभी कम हो जा रहे हैं। तो कॉम्पिटिशन कहीं ना कहीं कंपनी झेल रही है और अगर ज़्यादा कॉम्पिटिशन हो गया और कोई और कंपनियाँ इस सेक्टर में आ गई तो कंपनी को और ज़्यादा दिक्कत भी हो सकती है। दूसरी बात, स्मॉल कैप कंपनी में देखोगे तो आपको प्राइस की वॉलेटिलिटी बहुत ज़्यादा मिलती है। इसमें shareprice कभी अप हो जाएगा, कभी डाउन हो जाएगा, कभी लोगों के सेंटिमेंट उसके साथ हैं, कभी नहीं है। ऐसे ही प्रॉफिट की जो मैं बात की तो प्रॉफिट और shareprice दोनों में काफ़ी हाई वॉलेटिलिटी रहती है। तो अगर आप इस कंपनी में इन्वेस्टमेंट करना चाह रहे हो तो आपको अच्छे से दिमाग में बात रखनी पड़ेगी कि हमें वॉलेटिलिटी झेलनी पड़ेगी और ठंडे दिमाग से सोच समझ के हमें इसमें डिसीजन लेने पड़ेंगे कब हमें एंटर करना है, कब हमें एग्जिट करना है। अगर एंटर करना है तो कम से कम चार पाँच साल का होरिजन लेके चलोगे तो जो भी वॉलेटिलिटी आएगी आप उसको अवॉइड कर सकते हो और उसको आप होल्ड कर पाओगे। अगर छोटे टाइम के लिए करोगे तो कुछ भी चीज़ें हो सकती हैं, प्रॉफिट भी हो सकता है और लॉस भी हो सकता है। तो इससे बात करें तो कंपनी ठीक है, अपने सेक्टर में अच्छा काम कर रही है, फाइनेंशियल भी छोटी कंपनी हिसाब से ही है, लेकिन हमें काफ़ी सस्ते प्राइस मिल रही है, इसलिए हम थोड़ा बहुत इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं। तो खुला बात करें तो आपको इस कंपनी के बारे में डिटेल नॉलेज दे दी है। आशा करता हूँ वीडियो अच्छी लगेगी। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो उसको लाइक और शेयर जरूर कीजिएगा और साथ साथ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। तो इस वीडियो के लिए इतना रखते हैं। Thank you so much.